स्टूडेंट, आपको पता है कि आज जो वीडियो फिर से मैं लाया हूँ, आपका 10 की घात का खेल दशमलव से संबंध, घात का आपका माइनस और प्लस कैसे घटता और बढ़ता है, इसमें बहुत सारी चीज़ें जो होती हैं मैंने उसको पहले पार्ट में कवर किया था। यहाँ पर दूसरे पार्ट को मैं आज फिर से आपको वहाँ से बताऊँगा जहाँ से मैंने फर्स्ट पार्ट को एंड किया था। फर्स्ट पार्ट में अगर आप नहीं देखें तो देख लीजिएगा, इन सब बातों को मैंने यहाँ बेसिक्स एकदम समझाया कि आपको दशमलव क्या होता है और दशमलव कैसे वर्क करता है, कैसे उससे हमें जीरो लगाने से घटता है बढ़ता है, जीरो लगाने से कैसे वो कम या ज़्यादा हो जाता है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर हम बताए थे। इसमें देखिए मैंने स्लाइड बनाई थी, कुछ इस तरीके से स्लाइडें हैं, देख सकते हैं एक एक स्लाइड आप आराम से यहाँ पर देखिए, ये सारी चीज़ें हमने समझाया था उस वीडियो में। फर्स्ट वीडियो आप पा सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपको मिल जाएगी न्यूमेरिकल ट्रिक सोल्यूशन, या चैनल को आपको जस्ट ही पीछे दो तीन वीडियो के पीछे आपकी वो पड़ी थी। तो यहाँ पर मैं आज उसके बाद बता रहा हूँ, कुछ चीज़ों को इसमें से पढ़ेंगे तभी आपको ये पार्ट समझ में आएगा, इसलिए रिक्वेस्ट करता हूँ फर्स्ट पार्ट को जरूर देखिएगा। उसके बाद इसमें आज हम सेकंड पार्ट बताएंगे। यहाँ पर मैंने कुछ बातें बता चुका था, तो चलते हैं अब इसको हम समझाते हैं। ठीक है, अगला आपका यहाँ से कुछ हम पार्ट ले लेते हैं, आपको यहाँ से कुछ पेजेज, और इनका कलर मैं चेंज कर दूं ताकि आपको वाइट में बराबर दिखे। ठीक है, तो यहाँ से देखिए आपको यहाँ पर जो भी चीज़ें बताई जाएंगी एकदम बेसिक से बताई जाएंगी। जो भी बच्चे एकदम बेसिक सी चीज़ें जानते हैं उस वीडियो को छोड़ सकता है, और जिसको अगर नहीं आता है तो उस बच, वो बच्चे इस चैनल पर अभी रुक सकते हैं। ठीक है, तो चलिए यहाँ से हम बातों को चर्चा करते हैं। देखिए सबसे पहला काम क्या है कि आपको मैंने दशमलव की बातें बताई थी। दशमलव देखिए आराम से समझिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको बहुत ही जल्दबाजी हो तो आप वीडियो को थोड़ा स्पीड बढ़ा सकते हैं, स्पीड अपनी बढ़ा लीजिएगा, आप वीडियो को फास्ट तरीके से देख सकते हैं। टू एक्स तक स्पीड वो देता है यूट्यूब, आप उसको देख सकते हैं उस स्पीड से। ठीक है, तो आप इस स्पीड को अपना कम या ज़्यादा कर सकते हैं अगर इच्छा हो तो। यहाँ पर मैंने बोला था कि अगर आपको दशमलव मिल जाता है, मतलब कि अगर आपको जैसे 5.8 मिला है, ठीक है, 5.8 मिला है। अब यहाँ पर आपको अगर एक अंक है और यहाँ पर दो अंक है, ये 5.82 जो है ना, इसमें अगर आपको देख रहे होंगे तो ये जो चीज़ें हैं इसमें इस दशमलव को एक अंक पर लगा होना चाहिए, तो हमें एक अंक पे लगा है। मतलब अगर इसका 10 की घात मैं अगर माइनस दो रखा था तो मैं इसको हटाने की ज़रूरत नहीं समझूंगा, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि हमारा एक अंक पर दशमलव। अगर आपका यही इस तरीके से दशमलव होता, यहाँ पर होता, और तब जाके यहाँ पर 10 की घात कुछ मान लीजिए आपका फोर होता, कुछ इस तरीके से, तब आप दशमलव को यहाँ पर लाते, ये आपको यहाँ पर लेके आना था दशमलव को, नहीं तो आपको लेके आने की ज़रूरत नहीं है। अगर यहाँ पर दशमलव नहीं है तो आप यहाँ पर दशमलव को लेके आएंगे। तो यहाँ पर लाने के लिए आपका ये जो पावर है कम या ज़्यादा होगी। यही चीज़ें हम यहाँ पर आज थोड़ा और अच्छे तरीके से समझेंगे। पिछली वीडियो में तो मैंने समझा ही था, इस वीडियो में थोड़ा और अच्छे तरीके से समझने की ट्राई करेंगे, ठीक है। तो चलिए पूरा हम देखते चलते हैं कैसे क्या बातें हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहला काम क्या है कि आपको ये दशमलव का जो आप कैसे हटाते हैं, जैसे कि देखिए मैंने बोला था दो दशमलव पाँच है और अगर आप इसका दशमलव हटाना चाहते हैं तो क्या काम करना होगा, आपको इसके अंश और हर में जितने अंक पे दशमलव हटाना हो उतने आप डिजिट जीरो डिजिट लेकर के, मतलब जीरो लेकर के आप उसमें गुणा, मतलब एक अंक के लिए आपको दस से गुणा करना है, दो अंक के लिए आपको सौ से गुणा करना है और तीन अंक के लिए आपको हज़ार से गुणा करना है। अब ऐसा नहीं है कि आप जीरो का ही गुणा कर रहे हैं तो जीरो अकेले का, वैसे मानिए आपके पास जीरो है तो क्या आप जीरो का अकेले तो गुणा कर नहीं सकते, क्योंकि जीरो का गुणा करेंगे तो शून्य ही हो जाएगा। तो इसके साथ हम एक मिला लें, क्यों एक क्यों मिलाया गया, एक इसलिए मिलाया गया कि एक से हमें कोई भी परिवर्तन नहीं मिलता है गुणा करने से, एक से गुणा भाग करने में कोई दिक्कत होती नहीं क्योंकि सेम ही संख्या रह जाती है। तो हमने एक को मिलाया तो ये दस बन गया, ठीक है। अगर यही दो जीरो होता तो हम एक मिलाते सौ बनता, अगर यही तीन जीरो होता हम एक मिलाते तो एक हज़ार बनता, चार जीरो होता तो एक मिलाते तो दस हज़ार होता। इस तरीके से हमारी संख्या प्राप्त होती। अब हम इसी का इस्तेमाल करते इसमें, तो हमें क्या करना है, अंश और हर में, मतलब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है जितने अंक पर हो। आपको पता है एक अंक के लिए क्या, दो अंक के लिए क्या, वो सारी चीज़ें तो हमने यहाँ पर पहले भी बता रखी है, तो उसको आप देख सकते हैं। एक अंक के लिए देखिए मैं लिखता हूँ, एक अंक के लिए दस और दो अंक के लिए आपको सौ और तीन अंक के लिए आपको यहाँ पर हज़ार और चार अंक के लिए आपको दस हज़ार, ऐसे ही। अब एक दस को आप लिख सकते हैं दस की घात एक, यानी एक लिखने की ज़रूरत ना होती। जब एक लिखने की ज़रूरत नहीं होती तो हमें इसको ज़रूरत नहीं पड़ती, ठीक है, ध्यान देना। तो इस तरीके से यहाँ पर अगर आप इसको देखेंगे कि सौ को कैसे लिखेंगे, दस का घात दो लिखेंगे। क्यों दो, दस की घात दो लिखेंगे, पिछला वीडियो देखिएगा, क्योंकि इसमें देखिए दो दस होंगे, सौ में कितने दस होंगे, दो दस होंगे, मतलब वैसे भी आप समझते हैं। इसमें देखिए एक लगा है दो जीरो, तो मैंने दो घात लगा दी, दोनों रूप से समझ लीजिए, ये ऐसा रूल नहीं है लेकिन समझिए। अब यहाँ पर देखिए एक लगा है लेकिन तीन जीरो है, तो आप दस तीन जीरो की तीन घात कर दीजिए, हो गया, वर्क भी कर रहा है ना।
यहाँ पर आपको एक लगाए चार जीरो है तो आप इसको चार पावर लगा दीजिए। लेकिन यहाँ पर ये मत समझना, यहाँ पर आपका दस का जो इसका हमारा फैक्टराइजेशन होगा, जो हमारा फैक्टर होगा ना, तो वो हमारा कुछ इस तरीके से होगा कि दस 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 का होगा तो चार बार दस मेरा मिलेगा। ये चीज़ें हैं। अब आपने समझ गए कि अगर हमारा चार अंक पे होगा तो दस की घात चार बनेगा, तीन अंक पर होगा दस घात तीन बनेगा, और दो अंक पर होगा दस घात दो बनेगा, और एक अंक पर होगा दस घात एक बनेगा। तो इस तरीके से हम मल्टीप्लाई करेंगे, ना कि हम दस सौ एक हज़ार इस तरीके का गुणा करने के लिए हमें घातों का गुणा कर लेंगे डायरेक्ट। ठीक है, यहाँ पर समझते हैं। अब हमें यहाँ करना है, यहाँ पर समझ रहे थे अंश और हर की चर्चा कर रहे थे। किसकी चर्चा कर रहे थे? अंश और हर। अंश और हर जो होता है हमारा ऊपर अंश होता है, नीचे हर होता है, ये बात समझना। अंश और हर में अंश ऊपर होता है, हर नीचे होता है। अब यार आप बोलेंगे कि अगर एक संख्या हो तो हमारा हर कहाँ गया, तो हर हमेशा एक होता है, एक होता है। जैसे इस संख्या में देख रहे हैं तो हमारा हर कुछ नहीं, जब अकेली संख्या हो तो अपने आप में वो अंश में होती है। किसमें होती है? अंश में। इसका मतलब इसका हर जो हमें मिलेगा, इसका जो हमें हर मिलेगा, वो इसका हर हमारा कुछ इस तरीके से मिलेगा, एक मिलेगा। क्या मिलेगा? एक। बात समझ गए ना? एक मिलेगा। मतलब कोई भी संख्या आपको मिल रही हो, जैसे हमारा यहाँ पर पाँच है, ये अंश में है, हमारा यहाँ पर छः है, ये अंश में है, यहाँ पर हमारा सौ है, ये अंश में है, यहाँ पर हमारा दो सौ पंद्रह है, ये सब इसमें है। मतलब जो अकेली संख्या होती है अपने आप में, जो डिजिट होती है वो अंश में होती है, हर में उसका हम एक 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 ऐसे मान सकते हैं। तो सेम इसी तरीके दो दशमलव पाँच में भी हम एक मान सकते हैं। ठीक है, ये बात आप समझ लेना। अच्छा, आपने समझ लिया हर मतलब किसी भी संख्या में हमारा अंश और हर दोनों होता है, ये बात आपको कंफर्म हो गई ना। तो आगे बढ़ते हैं। तो अगर हमारा अंश और हर दोनों होती हैं तब हम कैसे करेंगे इसको, तब हमें इस तरीके से करना है कि हम दो दशमलव पाँच में हमारा अंश में तो दो दशमलव पाँच ही है, हर में कितना है, एक है, एक माने कुछ नहीं समझते हैं। तो हम क्या करेंगे, एक अंक दशमलव हटाने के लिए अगर इसको दशमलव हटाना हो तो हम क्या करेंगे, इसके लिए हम करेंगे काम आपको दस की घात एक का गुणा, दस की घात एक का गुणा, दस घात एक है ना, क्योंकि एक में दशमलव दस की घात एक में इसमें लिखा नहीं जाता है, ध्यान दीजिएगा। जब हमने नीचे गुणा किया तो हमें ऊपर भी गुणा करना पड़ेगा, क्या ऊपर भी गुणा करना पड़ेगा। एक बात ध्यान देना, जब भी जितने अंक का गुणा कर रहे हैं, जिधर हमें दशमलव हटाना, अगर उधर हम पॉजिटिव घात का गुणा करेंगे मतलब दस की पावर का, तो जितने अंक पर होगा उतनी पावर वो खत्म हो जाएगी। मतलब हमारा ये दस की घात एक जो बना हुआ है ये हमारा खत्म होकर के दो दशमलव मतलब दो दशमलव पाँच जो था वो पच्चीस बन जाएगा, बट ये हमारा दस बचा रह जाएगा। तो हमारा रूल यही कहता है, जो और सारे साइंस वाले आपके टीचर होते हैं वही बताते हैं कि जिधर आपका दशमलव हटाना हो उसके विपरीत आप उतने जीरो का गुणा कर दीजिए, पर रूल ये होता है जो हमने आपको यहाँ पर बताया, रूल ये होता है, ऐसा नहीं है कि रूल आपका दूसरा होता है, रूल यही होता है।
तो यहाँ पर और चीज़ें देखते हैं, जैसे अब इसको कोई भी यहाँ पर हम कोई अडद अगर इसको भाग भी दें अब ना, इसको भाग भी देंगे तो ये दो दशमलव पाँच और गुणा दस की घात माइनस एक हो जाएगा। हमें दशमलव तो लगाना नहीं है, मैं दशमलव लगा कर दिखाऊंगा बाद में, लेकिन हमारा ये दस नीचे से ऊपर जाएगा तो एक घात प्लस में था माइनस में, आ घातें चेंज होगी, उसका जो हमारा सिंबल चेंज होता है, कैसे चेंज होता है सिंबल हमारा उसका इस तरीके से चेंज होता है कि जब हम उसको नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे की तरफ करते हैं, उसकी पावर का जो सिंबल होता है वो चेंज हो जाता है। यानी न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर और डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में होता है आंसर, और हर में आपस में चेंज होते हैं तो उसका पावर हमारा साइन जो होता है उसका चेंज हो जाता है। ये याद रखना हमेशा के लिए। अब हम चलते हैं थोड़ा सा और अच्छी चीज़ें लेते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर है आपका कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पर लिखा, ठीक है। अब इसमें है कि दशमलव हटाना है, इसमें दशमलव हटाना है मतलब एक अंक पे दशमलव है। हटाने का मतलब ये होता है, हटाने का मतलब ये होता है दशमलव इधर जाए, इधर जाने का मतलब है कि इधर दशमलव खत्म हो जाता है, क्योंकि दशमलव जिस संख्या में ना हो वो कहाँ पर होती है, संख्या कुछ इस तरीके से होती है। जैसे मैं यहाँ पर लिखता हूँ दो, तो दशमलव कहाँ है इसमें, बाहर है। देखिए इसमें कहाँ है, इस दो में दशमलव कहाँ है, दशमलव कहाँ है, ये दशमलव बाहर है, यहाँ पर माना जाएगा। मतलब दो के बाद जीरो आप लगा सकते हैं, जितनी ज़रूरत हो जीरो। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ फिफ्टीन, तो दशमलव इसमें दिख रहा है आपको, नहीं दिख रहा है ना, तो आपको दशमलव बाहर मिलेगा, दाहिने साइड बाहर मिलेगा। मतलब दशमलव हटने का रूल यही है कि जब भी हमारा दशमलव हट गया इसका मतलब हमारा दशमलव दाहिने साइड में बाहर हो गया, याद रखना, यहाँ पर हो गया, इसके बाद जीरो लगा। मतलब हमारा अगर यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स लिखा हुआ है तो इसका मतलब दशमलव इसमें हटा हुआ है, मतलब दशमलव तो है पर हटा हुआ है, और हटा हुआ दशमलव कहाँ होता है, बाहर होता है। कोई लिखने की जरूरत नहीं होती है, चाहे लिखें या ना लिखें, सेम यही प्रोसेस इसमें काम करेगा कि अगर हम दशमलव हटाएं तो पाँच के बाहर ले जाएंगे, और पाँच के बाहर ले जाने के लिए हमें एक अंक की ज़रूरत पड़ेगी, एक अंक का गुणा करने की ज़रूरत पड़ेगी, और जब हम एक अंक का इसमें हम दस का गुणा करेंगे तो हमें नीचे भी गुणा करना पड़ेगा। कहाँ पे गुणा करना पड़ेगा, नीचे भी, और ऊपर वाला तो वर्क करेगा हमारा इस दशमलव को हटाने में, पर हमारा नीचे वाला जो होगा वो दस की घात माइनस एक आ जाएगा। ठीक है, ये बात समझ गए ना। इसी तरीके से अगर हम बढ़ते हैं अपने कुछ अलग तरीके से, जैसे यहाँ पर हमें दशमलव है और यहाँ पर आपका कुछ इस तरीके, इसका दशमलव हटाना है, तब हम क्या करेंगे, इसमें दो अंक पे दशमलव है तो मतलब मैं यहाँ पर सौ से गुणा करूँगा, सौ का मतलब दस घात दो, और यहाँ पर भी दस घात दो करेंगे। ठीक है, ये तो हमारा लुप्त हो जाएगा, ये हमारा दस घात दो लुप्त हो जाएगा इस दशमलव को हटाने में, यहाँ चलाएगा दशमलव बाहर, बाहर लिखा नहीं जाएगा, बट ये वाला दशमलव, ये वाला पावर जो है हमारा ऊपर चला जाएगा, दस घात माइनस दो हो जाएगा।
लेकिन हमें यहाँ पर साइंस में हमें दशमलव लगाना होता है एक अंक पर, तो हम एक अंक पर दशमलव लगा के रखेंगे, चाहे वो पहले से रहे चाहे न रहे, तो लगा के लगाएंगे, तो वो सारी चीज़ें अलग होती हैं। तो इस, इसमें हमारा कुछ इस तरीके से अगले चलते हैं। देखिए अब हमारा क्या है यहाँ पर दो दशमलव चार जीरो इस तरीके से है। अब इसके बाद नीचे हमारा एक दशमलव पाँच इस तरीके से। अब हमें दोनों में दशमलव हटाना है, दोनों में दशमलव हटाना है, तब हम क्या करेंगे, बस इसको हटाने के लिए हमारा रूल यही कहेगा, कुछ अलग तरीके से देखते हैं। पहले हम एक छोटा सा देख लें, तब इसको हम दिखाएंगे आपको खेला कैसे होता है। देखिए यहाँ पर मैं देखता हूँ कि आपका दो दशमलव पाँच दो है, दो दशमलव पाँच दो है, या इसको आठ दो मान लेता हूँ, दो दशमलव आठ दो है। अब इसका दशमलव हटाना है तो अब क्या करेंगे, आपको मैंने बताया कि यहाँ पर आपको गुणा करना पड़ेगा, यहाँ पर दस की घात दो का गुणा करना पड़ेगा, दस घात दो का गुणा करेंगे और यहाँ पर करेंगे तो हमें यहाँ पर भी गुणा करना पड़ेगा। तो यार आप, आप ये काम ना करें, इसको दस की गुणा, अच्छा बताइए इसको हमने जो गुणा किया, यहाँ पर जो हमने इसका गुणा किया, इस दशमलव को मैं यहाँ बाहर लाने के लिए गुणा किया था ना, तो या अब ये, ये क्या होता है, जैसे ही मेरा दशमलव हट जाता है वैसे ही ये दस की घात दो हट जाता है। तो क्या करें, मैं इसको गुणा ना करके मैं इन सब का गुणा ही ना करूं, ठीक है, इन सब का गुणा ही ना करूं, डायरेक्ट इसी का गुणा कर दूं तो क्या दिक्कत होगी, डायरेक्ट मैं भाग ही कर दूं तो क्या हो सकता है ना, हो सकता है ना। इसको जब मैं भाग कर दूंगा तो कुछ इस तरीके से नहीं हो जाएगा, ऐसे ऐसे हो नहीं जाएगा, दशमलव हट जाएगा ना, हट जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप कर सकते हैं। अब इसको ऊपर ले जाएंगे तो प्रोसेस वही होगा, मतलब यहाँ पर हम ऊपर ले जाएंगे तो इसको यही कि दो दस दो आठ दो गुणा दस की घात माइनस दो हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर दशमलव एक अंक पर है, हमें इसको हटाने की जरूरत नहीं। मतलब रूल यही कह रहा है कि अगर हमें दशमलव इधर हटाना है, जैसे यहाँ पर छः दशमलव दो दस, मतलब छः यहाँ पर दशमलव है और इसका दशमलव हटाना है, तो हम क्या करेंगे, मैं छः के बगल इसमें एक अंक पर है तो मैं इस, मैंने बोला कि जिधर आपका दशमलव लगा हो उसके विपरीत में उतने अंक का गुणा कर दीजिए आप, दस का सौ का गुणा कर, उसके विपरीत में, मतलब नीचे पे दशमलव में ऊपर इसमें एक अंक पर है तो दस का गुणा कर देता हूँ और यहाँ पर ट्वेंटी एट लिख देता हूँ। रूल अब वर्क कर रहा है ना। अब यहाँ पर दस का साठ हो जाएगा और यहाँ पर ट्वेंटी एट हो जाएगा। अब इसको हम डिवाइड कर लेंगे, जो भी हमारा आ जाएगा। तो इस तरीके से हमारा जो भी आएगा आप समझ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको दशमलव हटाना सिखा रहे हैं, ना कि काटना सिखा रहे हैं, ठीक है। अब इसी तरीके से मैं इसको अगर लगाऊं, मैं इसको अगर लगाता हूं तो कुछ इस तरीके से होगा कि यहाँ पर दशमलव हटाऊंगा। देखिए मैं दशमलव दोनों जगह से हटा रहा हूँ, मैं जैसे ही यहाँ पर दशमलव हटाऊंगा तो मैं यहाँ नीचे गुणा कर दूंगा, कितने का, दो अंक पे दशमलव है तो मैं यहाँ पर दस की घात दो का गुणा कर दूंगा। अब आगे करो पीछे करो, इससे मतलब नहीं है, मैं इसको पीछे ही कर दूंगा। अभी पहले हम इसको लिख लेता हूँ, ठीक है, पहले मैं इसको लिख लेता हूँ। ये मैंने लिख दिया था, सॉरी गलती हो गई।
देखिए यहाँ पर आपका पहले तो हम इसको लिख देता हूँ, ये है दशमलव मैंने हटा लिया, दशमलव मैंने हटा लिया, पर कैसे हटाया, इधर का दशमलव जो ऊपर का दशमलव हटाने के लिए मैंने यहाँ भाग किया और यहाँ का दशमलव हटाने के लिए यहाँ भाग किया, उल्टा साइड उसके। इसमें दो अंक का दशमलव है तो मैं यहाँ पर दो अंक का है और यहाँ पर एक अंक का है तो मैं एक अंक का। दो अंक दशमलव नीचे आ रहा है तो यहाँ पर मैं सौ का गुणा करूँगा मतलब दस घात दो का। यहाँ पर एक अंक का दशमलव है तो मैं यहाँ पर दस घात एक का गुणा करूँगा। बस सेम चीज़ें दोनों जगह, दोनों जगह दशमलव है तो आप यहाँ से, यहाँ पर दस घात एक है, यहाँ पर दो है। अगर मैं हटाना भी चाहूँ, चाहे यहीं दस की घात को मैं ही डिवाइड कर सकता हूँ, पर मैं ऐसा नहीं करूँगा। मैं दोनों दस की पावर को मैं इकट्ठा कर लेता हूँ। एक पावर पहले से थी और दो पावर यहाँ माइनस में गई, ये नीचे प्लस में थी ऊपर माइनस में गई, और नीचे हमारा पंद्रह है। अगर मैं इसको काटूंगा तो दो दशम दो सौ चालीस गुणा दस की घात माइनस एक बचेगा, क्योंकि दो में से एक जाए एक, और यहाँ पर आपका पंद्रह बचेगा। बस इसको मैं डिवाइड करूँगा, जो भी आएगा उस हिसाब से मैं दशमलव को यहाँ पर घटा और बढ़ा सकता, ठीक है। ये चीज़ें आपको समझना है, ये चीज़ें आपको समझना है। अब इसको हम निगेटिव पावर और पॉजिटिव पावर को मैंने उस वीडियो में समझाया था, तो आप इसमें भी समझ लीजिएगा, देख लीजिएगा क्या चीज़ें समझा रहा हूँ कि मैं इसको अगली स्लाइड पर बताता हूँ। देखिए जैसे मान लीजिए मेरा दो दशमलव कुछ इस तरीके से है, यहाँ पर है इस तरीके से। अब हमें क्या करना है यार, यहाँ पर मेरा दस की घात आठ है, क्या है दस की घात आठ, हमें दशमलव को एक अंक पर लेके जाना है। मैं मानक रूप वाला पूरा पोर्शन यहाँ पर समझाने वाला हूँ, किसका, मानक रूप वाला, दिमाग लगाइएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसका, इसका जो दशमलव है ये वाला, ये दशमलव हमें जाना चाहिए कुछ यहाँ पर, यहाँ पर एक अंक पर जाना चाहिए, क्योंकि हमें साइंस में यही मिलेगा। अब एक अंक पर दशमलव जाने के लिए जब एक अंक पर दशमलव जाएगा तो हमारी जो पावर होगी ये प्लस और माइनस, या तो प्लस में होगी या तो माइनस में, दो में से तो एक होगी ही, पता है ये दो में से एक होनी ही, ठीक है। अच्छा देखते हैं होता क्या है, देखते हैं होता क्या है। मैं क्या करता हूँ यहाँ पर मैं इसको दो दशमलव इस तरीके से मैंने लिख लिया, ठीक है। अब इसको दस की पावर यहाँ पर प्लस में है, आठ है प्लस में, तो सोचिए अब एक बात मैंने पहले जो पहले बताया था कि दो दशमलव आठ छः पाँच, सॉरी पहले इसको मैं गलत लिख दिया, यहाँ पर आठ छः दशमलव पाँच। अभी यार एक बताइए कि आप इस दशमलव को अगर हटाना चाहते, दिमाग लगाइए, जब मैं इसको दशमलव को यहाँ पर लाता, थोड़ा मैं इसको हटाता, हटाता तो क्या होता, हटाता अगर दशमलव तो क्या होता, उसमें भाग होता, क्या होता, भाग होता, भाग होता का मतलब यहाँ पर दस घात एक से गुणा करते और यही दस घात एक जाता तो ऊपर बनता दस घात माइनस एक बनता, तब दशमलव मेरा हट जाता। मतलब मेरा रूल यही कह रहा है कि अगर यदि यदि मैं यहाँ से यहाँ जाऊँ, मैं दशमलव जो है, ये जो है दशमलव अगर इधर से इधर जा रहा है, दशमलव अगर इधर से इधर जा रहा है, तो हमारी जो हमारी जो पावर होती है, निगेटिव पावर हो, क्या निगेटिव पावर अगर हो, देखिए यहाँ मान लीजिए मैं पहले से माइनस एक पावर हो और ये ऊपर जाएगी तो एक पावर और ऐड हो जाएगी। निगेटिव पावर जो होगी वो क्या होगी, वो बढ़ेगी। क्या होगी, बढ़ेगी। दिमाग में बैठा लेना, निगेटिव पावर क्या होगी, वो बढ़ेगी, ठीक है। परंतु पॉजिटिव पावर क्या होगी, वो घटेगी। क्या होगी, वो घटेगी। ये रूल आपको याद हो गया तो आपने खलास कर दिया। अगर यही दशमलव आपका इधर आता है इस साइड, तो निगेटिव पावर जो होगी वो आपकी क्या होगी, निगेटिव पावर क्या होगी, इधर जा रहा है तो अब बताइए दशमलव आपने इधर लेके आया, दशमलव कहाँ लेके आया, इधर ले आ रहे हैं, तो दशमलव पावर अब इधर बढ़ेगी, इधर घटेगी। तो ये चीज़ें आपको समझना है, ठीक है। अभी इसको पहले मैं अलग तरीके से समझाता हूँ। पहले देखिए हमने लिखा दो दशमलव छः, दो दशमलव छः मैंने लिखा। इसका दशमलव अगर इधर जाता, इधर दशमलव जाता, तो मेरी जो पावर होती, अगर मेरी प्लस में होती, मतलब यहाँ पर प्लस में पावर होता, प्लस में पावर का मतलब ये होता कि यहाँ पर दस होता। अब बताइए दस यहाँ पर दस होता तो एक दस की इसकी ज़रूरत है, मतलब मेरा जो पॉजिटिव पावर था वो तो हमारा घट जा रहा है, लेकिन अगर यह निगेटिव पावर होती तो ये हमारा बढ़ जाता, इधर जा रही थी। लेकिन सोचो कि यहाँ पर मेरी पॉजिटिव पावर है, कौन सी पावर है, पॉजिटिव पावर। और अगर पॉजिटिव पावर है, जब मेरा पॉजिटिव पावर इधर आने से मेरी घट रही है, इधर आने से तो मेरी घट रही है, तो इधर जाने से तो बढ़ेगी भी, इधर जाने से तो बढ़ेगी भी, ठीक है, इधर जाने से तो बढ़ेगी भी, क्योंकि इधर दशमलव हट ले तो मेरी तो ये दो की पावर घट रही है, इधर जाएगी तो बढ़ेगी। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, प्लस वाला जो पावर होगा वो क्या होगी, बढ़ेगी, ये क्या होगी, बढ़ेगी, और ये क्या होगी, घटेगी, ये क्या होगी, घटेगी, ठीक है। इस तरीके से मैं इसको रफ कर देता हूँ पहले, और यहाँ पर मैं इसको कैटेगरी बांट देता हूँ। इसको आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है इस चीज़ का। ये है दशमलव का आपका। थोड़ा क्या हुआ, कैमरा बंद हो गया होगा तो उसके लिए सॉरी, क्योंकि प्रॉब्लम हो जाती है। ये है आपका यहाँ पर दशमलव का कार्यक्रम, ठीक है। किसका कार्यक्रम है, दशमलव का, ठीक है, दशमलव।
दशमलव का आपका यही याद करना है, बहुत ज़रूरत है इसकी। अब यहाँ पर देखिए काम कैसे होने वाला है, ठीक है। अब यहाँ पर बताइए दशमलव हमने इधर से इधर ले गया, मतलब किस साइड ले गया, इस साइड ले गया। मैं इसको ले जा रहा हूँ किस साइड, बाएँ साइड। कौन सी साइड है हमारी, ये बायां साइड थी, इसको हम बोलते हैं बाएँ साइड। कौन सा साइड, बायां साइड, ठीक है, बायां साइड। और ये कौन सा है आपका, दायां साइड, ठीक है, दाईं ओर और ये बाईं ओर, ठीक है, ये दाईं ओर और ये बाईं ओर। दशमलव का हमारा दशमलव का खेला जो है बड़ा ही खतरनाक होता है, याद रखना। ये हमारा दशमलव है। इस दशमलव को मैं थोड़ा इतनी गहराई से बना दूं ताकि ये दशमलव अपने आप को बताता रहे मैं यहाँ पर हूँ, दशमलव को बताता रहे मेरा कि मैं यहाँ पर हूँ, ठीक है। तो बच्चों याद रखना इस दशमलव को। ये है मेरा दशमलव, इसको मैं थोड़ा ब्लैक एंड वाइट कर दूं ताकि आपको दिखे। ये है दशमलव, ये दशमलव इधर गया, दाईं ओर बाईं ओर, कार्यक्रम खत्म। यहाँ पर देखिए अब अब दशमलव हमारा कहाँ जा रहा है, किधर जा रहा है हमारा, बाईं ओर जा रहा है, बाईं ओर जा रहा है। तो हमारा बताइए ये पावर कौन सी इसमें है, प्लस में है, तो प्लस पावर हमारी बाईं ओर जाने से क्या होती है, बढ़ती है, ठीक है। तो हमारा इसका मतलब इसमें जो प्लस पावर आठ थी, अब कितने अंक मैंने क्रॉस किया है, एक दो अंक क्रॉस किया है, मतलब मेरा आठ में दो अंक और ऐड हो जाएगा। जब दो अंक और ऐड हो जाएगा तो हमारी संख्या प्राप्त कैसे होगी, ये हो जाएगी इस तरीके से दस की घात दस। बात समझ में आई? यही सबसे मेन जड़ होती है जो कि कोई नहीं बताता है, ठीक है, जो कि कोई नहीं बताता है। यहाँ पर अगर मैं इसी तरीके से लूँ six point six two eight ऐसे है कुछ, तो यहाँ पर दस की घात मेरा यहाँ पर माइनस तीन है, दिमाग लगिए माइनस तीन है। अब मुझे दशमलव किधर ले जाना है, दशमलव मुझे ले जाना है इस जगह पर, दशमलव मुझे ले जाना इस जगह पर। अगर मेरी दशमलव इस जगह पे चला जाता है तो मेरा संख्या पूरी हो जाती है। तो इसको इस रूप में लिखने के लिए मैं क्या करूँगा, पहले नंबर तो इसको मैं दशमलव वहाँ लेके चला गया और मैं इस दस की घात को क्या लिखूँगा पहले ये देखना है। दस की घात को मैं लिखूँगा कैसे, दस की घात को मुझे लिखना कैसे है, ये माइनस में है दस की घात। अब दस की घात मुझे मेरी इधर जा रही है तो माइनस के तो घटेगी, मतलब तीन पावर है, दो अंक और क्रॉस किया माइनस एक पावर आ गया, ठीक है, माइनस एक पावर आ गया, ठीक है। यही तरीका अगर होता है, मान लीजिए कि यहाँ पर दशमलव ये जो है, अगर मैं इसको हटाता तो मेरी पावर इधर जाती, मतलब मैं इसको 26 लिखता और 10 की घात 2 है, 2 में मेरा दशमलव अगर इधर जा रहा है वो भी प्लस में पावर है तो प्लस में पावर घटेगी, मतलब मेरी जो दो पावर थी ये भी हट जाती। अगर यहाँ पर आपका माइनस होता और माइनस होता तो ये दो पावर हमारी बढ़ेगी, दो दो चार पावर हो जाती, ठीक है।
ये चीज़ें आपको समझ में, देखिए बारीकी से देखना, समझना, अपने उन सभी दोस्तों में शेयर कर देना। इस तरह की वीडियो हम एकदम बेसिक से लेकर आते रहेंगे, आपके लिए ज़रूरी लेकर के आएंगे वीडियो, पक्का समझ लेना। अगर वीडियो आपको नहीं मिलेगी तो समझ लीजिए कहना, हर एक टाइप के कैलकुलेशन लेके आऊँगा, बस आपको कमेंट करना है। देखिए कमेंट करने से अच्छा है कि आपको क्या करना है, हमारे व्हाट्सएप नंबर से, टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाना है। टेलीग्राम चैनल पर आपको जाइए, वहाँ पर आप कमेंट कर दीजिएगा, यहाँ पर भी कमेंट कर सकते हैं। और लेकिन आपको कोई चीज़ सॉल्व कराना है या कोई चीज़ पर वीडियो बनाना हो तो आप उसको स्क्रीनशॉट भेजिए, क्योंकि आप कमेंट में लिखते हैं ना तो समझ में कम आता है कि आखिर आप कहना क्या चाहते हैं। आप उस तरीके के स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा ताकि मैं समझ सकूँ कि इसी तरीके की वीडियो आपको चाहिए, मैं उसी तरीके की वीडियो आपके लिए बना, ठीक है। ये चीज़ें हो गई सवाल में। अब हम चलते हैं अगली स्लाइड पर। अगली स्लाइड पर कुछ चीज़ें हम ज़रूरी समझा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा है दो दशमलव छः जीरो कुछ इस तरीके से, और दस घात माइनस चार है। यहाँ पर मेरा अगर आ जाता है दो दशमलव जीरो गुणा दस की घात माइनस दो, ये चीज़ आता है तो इसको बच्चों को कन्फ्यूजन, जो कि बहुत ही बेसिक है, अगर आप देख रहे हो बहुत ही बेसिक है। तो यहाँ पर मुझे दो दशमलव, इसका दशमलव हटाना है, इसका दशमलव हटाना है। तो मैंने क्या बोला था, मैंने जो बोला था उसको करिए, पहले पहले उसको करिए। इधर का भी दशमलव हटाना है, इधर दशमलव तो है ही नहीं, क्योंकि दशमलव के बाद अगर जीरो हो तो उसको कुछ भी नहीं माना जाता है। अब बताइए इधर दशमलव हटाएंगे तो दो अंक पे दशमलव है, तो मैं दो जीरो से इसमें और गुणा कर दूंगा, दो जीरो से इसमें और गुणा कर दूंगा, मतलब उसके विपरीत में भाग करूंगा, उसके विपरीत में गुणा करूंगा। ये दशमलव पे मेरा दो से गुणा हो गया। अब इसको मैं क्या करूंगा, अब इसको हल करूंगा, इससे मैं दो से काटता हूं तो दो एक कम दो, दो तीन छः, दो शून्य शून्य, मतलब एक सौ तीस हो गया, और गुणा दस की घात माइनस चार हो गया, और ये दो घात माइनस में, ये दो घात प्लस में, दो घात माइनस प्लस में घट के जीरो हो जाएगा, मेरी चार पावर वही बचने वाली है बस। या इसको भी करते ना तब भी वही होता, इस माइनस को ले जाते तो यहाँ प्लस होता, दिमाग लगाइए, माइनस को ले जाते तो यहाँ पर प्लस दो होता, और ये वाला प्लस वाला आपका माइनस में होता, तो वही हाल होता कि यहाँ पर चार और दो छः, और छः में से दो घटाते तो फिर से हमारा चार आ जाता, वो भी माइनस में, तो होता वही ना। तो इन चीज़ों को आपको देखना समझना है। अब यहाँ पर और चीज़ें हम देखते हैं, जैसे देखिए कभी कभी मान लीजिए मेरा दो दशमलव छः गुणा दस की घात, यहाँ पर कुछ चीज़ें अलग से लिख दूँ इसको कट करके ताकि चीज़ें समझ में, और यहाँ पर आपका आ गया माइनस पावर तीन, ठीक है, इस तरीके से। और कभी कभी इसका भी स्क्वायर आ जाए, इसका स्क्वायर आ जाए, और नीचे जो है यहाँ पर आ जाए एक दशमलव गुणे दस की घात पाँच, क्या आ जाए पाँच, और इन सब का होल स्क्वायर हो पूरे ब्रैकेट का, ये यहाँ पर होल स्क्वायर, तब हम कैसे करते, तब आपको दिक्कत होती, मुझे पता है कैसे करते, ये चीज़ समझिए। इसको हम कुछ इस तरीके से करते, हमें इसमें स्क्वायर लगा है मतलब इसका हम स्क्वायर करते, दशमलव पच्चीस का मतलब पच्चीस का हम स्क्वायर करते, ठीक है। तो जब इसको स्क्वायर करते तो हो ही जाएगा, पच्चीस का स्क्वायर करेंगे तो छः सौ पच्चीस होगा। अब यहाँ पर दशमलव वाली चर्चा करते हैं। देखिए दो बार पच्चीस से गुणा करेंगे तो एक बार पच्चीस में एक अंक पे दशमलव, तो दो बार पच्चीस में दो अंक पे दशमलव, क्योंकि एक अंक पच्चीस में भी एक अंक पर है, फिर पच्चीस में एक अंक पर है, मतलब मेरा जो मल्टीप्लाई करेंगे तो उसमें हमारा दो अंकों पर दशमलव आएगा। तो हम यहाँ पर दो अंकों पे दशमलव लगा देंगे, कुछ इस तरीके से हो जाएगा। अब यहाँ पर हमारा इसका कर देते हैं, एक का एक बार करेंगे तो एक का ही होगा, ठीक है। और गुणा में हमारा इसका पाँच, अब इन घातों का जो स्क्वायर करना है इसको कोई बच्चा नहीं समझ पाता। देखिए तीन घातों घातों का गुणा कर देते हैं, इस सबका क्या करते हैं, इनका हम गुणा करते हैं, ठीक है। ये चीज़ें समझ लेना, इनका क्या करते हैं हम गुणा कर देते हैं, थोड़ा इसको इनका हमें गुणा करना है। तो तीन दूना छः, यहाँ पर दस की घात माइनस छः हो जाता, और यहाँ पर पाँच दूना दस, दस की घात यहाँ पर दस हो जाता। अब इसको हमें क्या करना होता है, इसको हम ऊपर ले जाते, ये का मतलब कुछ भी नहीं, दस घात माइनस छः पहले से है और ये दस भी माइनस में हो जाता, तो टोटल हमारा हो जाता यहाँ पर कुछ इस तरीके से दस छः सोलह घात हो जाता। अब दिक्कत हो गई, यहाँ पर हमें मानक अंक पे दशमलव लाना है, क्या लाना है, दशमलव, मतलब दशमलव मुझे एक अंक पे लाना है। अब यार बताइए दशमलव एक अंक दशमलव, अब बोलेंगे दशमलव सर है ही नहीं तो लाने की क्या जरूरत है। देखिए मैंने बोला था ना कि दशमलव कहाँ रहता है, बाहर, मेरा दशमलव यहाँ पर है तो मैं इसको लेके आऊँगा यहाँ पर, दिख नहीं रहा लेकिन दशमलव यहाँ पर है, मतलब दो अंक क्रॉस करेगा, दो अंक दशमलव इधर आएगा, जब दो अंक दशमलव इधर आएगा तो दिमाग लगाइए कि इधर अगर दशमलव आ रहा है तो हमारा ये निगेटिव पावर क्या होगी, निगेटिव पावर क्या होगी, दिमाग लगाइए निगेटिव पावर क्या होगी, घटेगी। देख लीजिए स्क्रीन पर निगेटिव पावर घटेगी, तो याद रखना, मतलब मेरी पावर दो इसमें से घट जाएगी, तो मेरा सिक्स पॉइंट टू फाइव गुणा दस की घात माइनस फोर्टीन। अब आज बच्चों को अगर नहीं समझ में आया होगा तो समझ लीजिए कभी नहीं समझ में आने वाला है। इसके बाद भी मैं लेकर वीडियो आऊँगा, ऐसा बात नहीं है, मैं पार्ट थर्ड लेकर के आऊँगा। इस तरीके की इसमें जितनी भी अंडर रूट वाली चीज़ें और दशमलव वाली चीज़ें, घातों की घात वाली चीज़ें, समाकलन अवकलन वाली चीज़ें, वो सारी चीज़ें बेसिक बेसिक से आकर ख़त्म करते रहेंगे, ठीक है। और लघुगणक वाली चीज़ें जो होती हैं, मतलब बहुत तमाम चीज़ें होती हैं, उन सब चीज़ों को मैं यहाँ पर लेकर के आऊँगा। पूरी स्क्रीन आप देख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए, वहाँ पर भी हम धीरे धीरे अपडेट देते रहेंगे। अभी तो मुझे बहुत काम होने की वजह से मैं थोड़ा वीडियो कम बना पा रहा, पर वीडियो आप मिलती रहेगी धीरे धीरे करके, तो ज़रूर आप लोग सपोर्ट करेंगे तभी आपका हम हेल्प करते रहेंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। मेरे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए यार, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, नहीं तो सर्च करिएगा master ji mobile tech channel, please support कर दीजिएगा उसको भी। Okay, thanks for watching and bye bye. And पढ़ते रहिए भी, खुश भी। एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, फर्स्ट पार्ट जरूर देख लेना, सेकंड पार्ट हो गया, थर्ड पार्ट आएगा, कमेंट करना थर्ड पार्ट के लिए। ओके, जय हिंद।